Hello everyone, welcome to our channel. Guys, यहां पर हम आज आपसे बात करने वाले हैं Hindustan Shipyard Limited Visakhapatnam के एक रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। ओके, शुरुआत करते हैं इस रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। तो गाइस, यहां पर आपको दिख रहा होगा Hindustan Shipyard Limited Visakhapatnam for the engagement of apprentice under apprenticeship act. सबसे पहले हम बात करेंगे कब से कब तक के लोगों का एलिजिबिलिटी दिया गया है। तो ध्यान रखिएगा 2019 से लेकर के 22 तक के जितने भी ग्रेजुएट और डिप्लोमा, टेक्निकल ग्रेजुएट और डिप्लोमा वाले हैं, इन सभी को अलाउ किया गया है। यानी चार सेशन के 2019 pass out, 20 pass out, 21 pass out और 22 पास आउट को यहां पे मौका दिया जा रहा है। सबसे पहला हम बात करेंगे ग्रेजुएट और टेक्निकल डिप्लोमा apprentice में। मैकेनिकल में ग्रेजुएट के 37 सीट्स हैं, डिप्लोमा के लिए 33, इलेक्ट्रिकल के लिए 9, डिप्लोमा के लिए 10, सिविल इंजीनियरिंग में दो ग्रेजुएट चार टेक्नीशियन यानी कि डिप्लोमा, सीएससी IT के लिए three graduate and zero diploma, electronics communication के लिए तीन ग्रेजुएट और दो डिप्लोमा, नेवल आर्किटेक्चर के लिए एक ग्रेजुएट और जीरो डिप्लोमा। यानी टोटल पोस्ट ग्रेजुएट apprentice की बात करें हम, अगर टोटल अगर हम ग्रेजुएट apprentice की बात करें तो यहां पे आपसे जो डिमांड रखी गई है वो है 55 पोस्ट के लिए, यानी 55 पोस्ट ग्रेजुएट के लिए है, डिप्लोमा के लिए 49 पोस्ट है। ओवरऑल अगर हम बात करें तो यहां पर अगर आप देखिएगा तो ये आपका टोटल पोस्ट जो है 104 है, ग्रेजुएट प्लस डिप्लोमा। क्लियर रहेगा, ग्रेजुएट प्लस डिप्लोमा। ये तो बात हो गई पोस्ट की। आगे बढ़ते हैं क्वालिफिकेशन। ग्रेजुएट के लिए मिनिमम डिग्री होना चाहिए आपको, बीई बीटेक क्लियरली होना चाहिए आपको, आपके पास यानी क्लियर होना चाहिए। साथ ही साथ डिप्लोमा में भी सेम क्राइटेरिया रखा गया है। एज लिमिट की बात करूं तो एज लिमिट जो है आपका मिनिमम 18 और 20 जो रहता है आपका 25, ठीक है, मैक्सिमम जो है आपका 25। रिजर्वेशन रहेगा एससी एसटी और आपके ओबीसी कैंडिडेट्स को। उसके बाद आता है फिजिकल स्टैंडर्ड, तो ध्यान रखिएगा बेसिक फिजिकल स्टैंडर्ड्स आपको गवर्नमेंट के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग जो इसके लिए प्रिस्क्राइब्ड है उसको फुलफिल करना होगा। वन ईयर का apprenticeship ट्रेनिंग होगा। प्रीवियस ट्रेनिंग और एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं है, ध्यान रखिएगा, not eligible to apply. Selection का प्रोसीजर अगर हम बात करें तो ध्यान रखिएगा सिलेक्शन का प्रोसीजर आपका फाइनल जो एग्जाम है इसेंशियल क्वालिफिकेशन के, इसेंशियल क्वालिफिकेशन के जो आपका सर्टिफिकेशन रहेगा उसमें मार्क्स के बेसिस पे आपका फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। किस तरीके से आपको अप्लाई करना है तो सबसे पहले स्टेप आपको यहाँ पे बताया गया है कि लॉग इन करेंगे एस्टेब्लिशमेंट रिक्वेस्ट मेन्यू पे, एस्टेब्लिशमेंट को फाइंड करेंगे, रिज्यूम अपलोड करेंगे, इसके बाद Hindustan Shipyard Limited को सर्च करेंगे, अप्लाई करेंगे, अप्लाई अगेन करेंगे। किस तरीके से www.mhrdnets.gov.in पर पहले आपको यहां रजिस्टर्ड करना है। अगर आप रजिस्टर्ड नहीं है पहले से तो उसके बाद इनरोल करना है, एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट करना है, इनरोलमेंट नंबर जनरेट होगा उसी को लेकर के आप आगे बढ़ सकते हैं। Then after click log in, ये सब सारी चीजें। पहला प्रोसीजर आपको MHRD notes, MHRD nets.
dot G O V dot in पर रजिस्टर करना है। उसके बाद आपको ये आपको फॉलो करना है। क्लियर रहेगा, आपको ये स्टेप्स फॉलो करना है। अब बारी आती है यहाँ पे ट्रेवल एक्सपेंसेस की। तो क्या कोई ट्रेवल एक्सपेंसेस मिलेगा? No, there is no provision for the travel expenses. Clear रहेगा। नेक्स्ट आता है बोर्डिंग लॉजिंग, तो यहाँ पे कोई बोर्डिंग लॉजिंग का खर्चा नहीं दिया जाएगा। नेक्स्ट है आपका एक्टिविटीज, यानी कि important dates, timelines. Application start हो चुका है 16 सितंबर से, लास्ट डेट रखा गया है 21 सितंबर। क्लियर रहेगा। किस पे? नेट्स के पोर्टल पे। और लास्ट डेट आपका हिंदुस्तान शिपयार्ड पे अप्लाई करने का रखा गया है 26 सितंबर। नेक्स्ट आता है कि आपका Hindustan Shipyard Limited पे रैंक लिस्ट कब आएगा, तो यहाँ पे है 28 सितंबर। तो गाइस ध्यान रखिएगा, अगर आप लोग यहाँ पे फ्रेशर ग्रेजुएट या फ्रेशर डिप्लोमा है, आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। क्लियर है। कोई भी प्रॉब्लम आने से आप डायरेक्टली यहाँ पे क्वेरी के लिए अलग-अलग ईमेल आईडी दिए गए हैं। जैसे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, जैसे ही वीडियो चैनल पे अवेलेबल होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ये registration का प्रोसीजर और ऑफिशियल वेबसाइट मेंशन कर दिया जाएगा। क्लियर। अप्लाई करने से पहले एक बार इस नोटिफिकेशन को आप जरूर पढ़ेंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अप्लाई करने से पहले आप एक बार इस नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ेंगे। और ये है आपका किसके लिए, ग्रेजुएट और diploma apprentice फ्रेशर ग्रेजुएट के लिए बैच है आपका 2019, 20, 21 और 22। ओके, तो चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्द एक नेक्स्ट रिक्रूटमेंट अपडेट में। बने रहिए हमारे चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Okay guys, thank you so much.